Marriage proposal को समझते हुए हमने इससे पहले चार लेक्चर्स कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने वो चारों पार्ट्स अभी नहीं देखे हैं तो उनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, पहले उन वीडियोस को ज़रूर देख लीजिए। और यदि आप देख चुके हैं तो आप अच्छी तरह जान रहे हैं कि Bihar Board 12th English के टेक्स्ट बुक का ग्यारहवां और आखिरी चैप्टर अ Marriage Proposal हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसके हर लाइन के एक्सप्लेनेशन के साथ हम लोग इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर रहे हैं। इस वीडियो में भी हमेशा की तरह हम लोग Line by Line रीडिंग देते हुए आगे बढ़ेंगे और जितने भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स आएँगे बीच में उन सभी का मीनिंग भी देखते हुए चलेंगे। और इंपॉर्टेंट बात यही रहेगी आपके लिए कि इस चैप्टर के साथ साथ बाकी सारे Chapters के PDF Notes और सारे वीडियो लेक्चर्स आपको एक जगह पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएँगे हमारे Android Application पर, जो कि प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। एप्लीकेशन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और यदि आपने अभी तक ऐप इंस्टॉल नहीं किया है तो उसे जरूर इंस्टॉल कर लीजिए, बहुत मदद मिलेगी आगे की तैयारी में। और यदि ये सब कुछ हो चुका है तो चलिए अब इस एक्ट का, ये जो हमारा अ Marriage Proposal ये नाटक हम देख रहे हैं कि चल रहा है एंटन चेखव का लिखा हुआ, इसके चौथे सीन को समझना शुरू करते हैं। अब इस चौथे सीन में क्या होता है कि नतालिया और जो लोमोव थे वो दोनों बहस कर रहे थे, हमने पिछले वीडियो में देख लिया था इसको। अब इन दोनों का शोर शराबा सुनते हुए अब चुबुकोव जो था नतालिया का बाप, वो यहाँ पर एंट्री लेता है। चुबुकोव आते ही कहता है, what's going on, what's all the shouting about? Natalia, papa please tell this gentleman whom the ox meadows belong to, us और हिम। शाउट यानी चिल्लाना, जेंटलमैन ये सज्जन, बिलोंग टू किसका होना, बिलोंग टू अस यानी हमारा, या और हिम या उसका। चुबुकोव जैसे ही अंदर आता है वो देखता है कि यहाँ तो शोर शराबा चल रहा है, तो आते ही पूछ रहा है क्या हो रहा है, क्या, क्यों चिल्ला रहे हो सब लोग? तो नतालिया बोलती है कि पापा ये जो है सज्जन, यानी कि वो लोमोव के बारे में बात कर रही है कि इनको बताइए कि ऑक्स मीडोज, वो जो बैलों के घास का मैदान है, वो किसका है, हमारा है या उनका है। चुबुकोव लोमोव से बोलता है, why the meadows belong to us old friend. Lomov, but for goodness sake Stepan Stepanovich, how can that be, can't you be reasonable at least? Goodness भगवान के लिए, अच्छाई के लिए, सेक के लिए के इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, फॉर गॉड सेक यानी भगवान के लिए, ठीक है, और रीजनेबल यानी तार्किक होना, एटलीस्ट कम से कम। तो अब चुबुकोव से जैसे ही नतालिया पूछती है तो वो लोमोव से कहता है क्यों, क्या दिक्कत हुई भाई, तो वो जो मिडोज है, वो जो घास का मैदान है वो तो हमारा है मेरे दोस्त। तो लोमोव कहता है पर हे भगवान, अच्छाई के लिए कम से कम, सच के लिए स्टेपनोविच, ऐसा कैसे हो सकता है? कम से कम तुम भी तो at least can't you be reasonable, यानी कम से कम तुम भी तो त-, अ, तार्किक बातें करो, थोड़ा सा लॉजिकल होकर के बात करो। My aunt's grandmother lent the meadows to your grandfather's peasants for temporary use and free of charge. His peasants used the land for 40 years and got in the habit of regarding it as their own. But after the land settlement, lend जो शब्द है इसका मतलब होता है देना, तो उसका पास्ट फॉर्म है हमारा लेंट। टेम्पररी थोड़ा कुछ समय के लिए, परमानेंट का उल्टा होता है टेम्पररी। फ्री ऑफ चार्ज बिना पैसे के, हैबिट यानी आदत, रिगार्ड मानना, लैंड सेटलमेंट जमीन का जो फैसला हुआ। तो आगे लोमोव कहता है कि मेरी जो चाची थी, उनकी जो दादी थी, उन्होंने आपके ये जो, अ, परदादा थे, फिर वही लोमोव कहानी रिपीट कर रहा है जो पहले वो बोल रहा था कि उसके किसानों को कुछ समय के इस्तेमाल के लिए, टेम्परेरी यूज के लिए दिया था फ्री में, और उसके जो किसान थे उन्होंने उस जमीन को लगभग 40 साल तक इस्तेमाल किया और फिर उनको जैसे कि अपना इसे बोलने की आदत हो गई। लेकिन जब लैंड सेटलमेंट हुआ, यहाँ तक वो बोला ही था कि चुबुकोव बीच में बोल पड़ा, excuse me old boy, you are forgetting that our peasants didn't pay your grandmother and so on precisely because the meadows were disputed and what not. But now every child knows that they are ours. I guess you have never looked at the maps. बीच में ही चुबुकोव बोलना स्टार्ट करता है, जिसमें कि कुछ वर्ड्स आ रहे हैं हमारे पास। फॉरगेट यानी भूलना, किसी चीज को भूल जाना, पेजेंट्स किसान, किसान जो होते हैं, और पे यानी उसका पैसा चुकाना या भुगतान करना, प्रिसाइजली सटीक तरीके से, डिस्प्यूट कहते हैं उस चीज को लेकर के विवाद होना, जैसे कि जमीन वगैरह, तो डिस्प्यूटेड लैंड कहलाता है या डिस्प्यूटेड प्रॉपर्टी। मैप यानी नक्शा। तो चुबुकोव बीच में बोल पड़ा कि देखो माफ करना जो लड़के, तुम, तुम शायद भूल रहे हो कि ये जो हमारे किसान थे ना, वो पैसा इसलिए नहीं देते थे तुम्हारी दादी को क्योंकि वो कहीं ना कहीं, अ, जो है ना जमीन जो था, वो जो घास का मैदान था वो डिस्प्यूटेड थे और बहुत कुछ था। लेकिन अब हर बच्चा जानता है, एवरी चाइल्ड नोज कि वो हमारे हैं। और म-, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुमने आज तक शायद कभी नक्शा देखा ही नहीं है जमीन का। लोमोव आगे कहता है, I will prove they are mine. Chubukov, you won't prove a thing my boy. Lomov, I will so prove it.
प्रूव का अर्थ होता है साबित करना। अब लोमोव इसके बाद कहता है कि मैं साबित कर दूँगा कि वो मेरे हैं। अब इस पे चुबुकोव जवाब दे रहा है कि तुम कुछ भी साबित नहीं कर पाओगे मेरे बच्चे। लोमोव फिर कहता है नो, मैं साबित तो करके रहूँगा। फिर चुबुकोव आगे कह रहा है कि मेरे प्यारे बच्चे, my dear boy, why carry on like this? You won't prove a thing by shouting. I don't want anything of yours, but I don't intend to let go of what's mine. Why should I? Carry on का अर्थ होता है जारी रखना, शाउट यानी चिल्लाना, इंटेंड यानी कि इच्छा रखना, इरादा, लेट होने देना, गो यानी लेट गो यानी जाने देना। अब चुबुकोव जो है वो उसको कह रहा है लोमोव को कि मेरे प्यारे बच्चे, क्यों इस तरह से, why carry on like this, क्यों इस तरह से जिद पे अड़े हो, तुम कुछ भी साबित नहीं कर पाओगे ऐसे चिल्ला करके, ठीक है। और मुझे ना तुम्हारा कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा है कि मेरा जो खुद का है ना, व्हाट्स माइन, मेरा कोई इरादा नहीं है उसको देने का, और मैं दूँ भी क्यों, why should I? If it comes to that dear friend, if you mean to dispute my ownership of the meadows and so on, I would sooner let my peasants have them than you. So there. Dispute यानी विवाद, ओनरशिप यानी मालिकाना हक, सूनर यानी जल्दी। अब आगे वो कह रहा है क्या, और मैं दूँ ही क्यों तुम्हें, और अगर ऐसा होता भी है मेरे दोस्त कि तुम सोच रहे हो कि उस, अ, घास के मैदान पर जो मेरी, अ, मालिकाना हक है उसको तुम विवाद करोगे, कोई कोर्ट वगैरह लेकर के जाओ, कुछ भी करोगे, तो ये याद रखना कि मैं ना उसे तुम्हें देने के बजाय having have them than you, उसे अपने किसानों को दे दूँगा, लेकिन मैं तुम्हें तो नहीं लेने दूँगा। अब यहाँ माइंडसेट देख रहे हो कि आप ये देखोगे, ऑब्जर्व करोगे यहाँ पर कि ये जो चुबुकोव है ये खुद भी जान रहा था ये अच्छी तरह से कि भाई ये लोमोव आया हुआ है मेरी बेटी से शादी करने के लिए। नतालिया को तो पता नहीं था इस पूरे विवाद में कि लोमोव इससे शादी करना चाहता है, लेकिन चुबुकोव अच्छे से जान रहा था। लेकिन फिर भी वो आकर के क्या कर रहा है, लोमोव के साथ बहस में लगा हुआ है कि मैं अपने किसानों को दे दूँगा, इधर दे दूँगा, उधर दे दूँगा। वो ये नहीं समझ रहा है कि जमीन भाई मेरा ही रहेगा, मेरी बेटी मेरी ही रहेगी, इसका हस्बैंड मेरा दामाद बनेगा ही, तो सारा कुछ कहीं ना कहीं एक फैमिली का मैटर है। लेकिन वो समझने को तैयार नहीं है और इसका नतीजा क्या है, बेकार में पूरा का पूरा विवाद बढ़ता जा रहा है। फिर लोमोव इस पे भी जवाब देगा ही वो, I don't understand what right do you have to give away other people's property. Right यहां पर शब्द है, इसका अर्थ होता है अधिकार, ठीक है, और गिव अवे यानी दे देना किसी को, प्रॉपर्टी यानी जमीन या संपत्ति। तो लोमोव कहता है कि आप जो ये बात कह रहे हो कि मैं किसानों को दे दूँगा तुम्हारी बजाय, तो मुझे ये समझ नहीं आ रहा है कि आपको ये अधिकार कहाँ से मिल गया कि आप दूसरे की प्रॉपर्टी किसी और को दे दो। तो चुबुकोव जवाब दे रहा है कि allow me to decide whether or not I have got the right. Really young man, I am not accustomed to being spoken to in that tone of voice and what not. I am old enough to be your father and I must ask you to calm down when you speak to me and so forth. Allow यानी इजाजत देना, डिसाइड डिसीजन लेना, निर्णय लेना, वेदर ये करना है या नहीं उस सेंस में। अकस्टम्ड का अर्थ होता है आदत होना, टोन ये जो आवाज का टोन होता है, जो लहजा है, तरीका है, उसकी बात हो रही है। वॉइस यानी आवाज, काम डाउन यानी शांत होना, सो फोर्थ इससे आगे। अब चुबुकोव कहता है क्या, अच्छा मुझे डिसाइड करने दो कि मैं किसी को दे सकता हूं या नहीं, इसका अधिकार मेरे पास है या नहीं, ठीक है। सचमुच यंग मैन, एक बात बता रहा हूं मैं तुम्हें कि मुझे ना इस तरह से बात करने की आदत नहीं है कि कोई मुझसे इस आवाज में बात करे, इस टोन में बात करे, ठीक है। मैं इतना बुजुर्ग तो हूं, इतना बूढ़ा तो हूं कि मैं तुम्हारे बाप जैसा हूं, ठीक है, और मुझे तुमसे कहना चाहिए कि तुम शांति होकर के मुझसे बात करो, शांत होकर के, इस तरह से चिल्ला चिल्ली मत करो मेरे साथ। तब लोमोव कहता है no, you are treating me like an idiot and laughing at me. You tell me that my property is yours and then you expect me to remain calm and talk to you in a normal fashion. That's not a very neighborly thing to do. Stepa Stepanovich, you are no neighbor, you are a robber baron. Treat कहते हैं बर्ताव करना, इडियट यानी मूर्ख, एक्सपेक्ट उम्मीद करना, काम यानी शांत, नॉर्मल सामान्य, फैशन तरीका, नेबरली का अर्थ होता है पड़ोसी के रूप में, रॉबर यानी डाकू, और बैरन कहते हैं एक भले इंसान को। अब यहाँ लोमोव कह रहा है अच्छा ऐसा तो बिल्कुल नहीं होने वाला है, तुम मुझे ऐसे ट्रीट कर रहे हो जैसे कि मैं मूर्ख हूँ, इडियट हूँ, मुझ पे हंस रहे हो, और तुम मुझसे कह रहे हो कि ये मेरी प्रॉपर्टी वो तुम्हारी है, और तब तुम ये उम्मीद कर रहे हो मुझसे कि मैं शांत रह करके बात करूं तुमसे, और वो भी नॉर्मल तरीके से। ये कोई अच्छे पड़ोसी वाली बात नहीं हुई, ठीक है, और तुम सही पड़ोसी हो ही नहीं, तुम ना भले इंसान की शक्ल में एक लुटेरे की तरह हो। तब चुबुकोव कहता है what what did you say my good man? Natalia, पापा have the men move the ox meadows right now. Chubukov to Lomov, what did you say sir? अब यहां पर क्या हो रहा है कि चुबुकोव कहता है क्या, जैसे उसने कहा कि तुम भले इंसान की शक्ल में लुटेरे टाइप से हो, तो वो पूछता है क्या, क्या कहा तुमने मेरे सज्जन इंसान, ये तुम क्या कह रहे हो? इस बीच में नतालिया आती है और वो कहती है पापा एक काम करो, अपने आदमियों को ना अभी ही राइट नाउ अभी ही ऑक्समीडोज में घास काटने के लिए भेज दो। फिर चुबुकोव कहता है लोमोव से नहीं नहीं आखिर तुमने अभी कहा क्या, what did you say sir? फिर नतालिया कहती है the mox ox meadows are our property and I won't let anyone else have them, I won't, I won't, I won't.
We will see about that. अब लोमोव जवाब दे रहा है, I will prove to you in court that they are mine. Court का मतलब यहाँ पर न्यायालय, यही जहाँ पर केस वगैरह चलते हैं। अब यहाँ क्या हुआ, नतालिया अब चिल्ला रही है कि ये जो है घास का मैदान वो हमारी प्रॉपर्टी है और मैं उसे किसी को लेने नहीं दूँगी, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं लेने दूँगी। तब लोमोव कहता है देखते हैं इस बारे में क्या होता है और मैं तुम्हें साबित कर दूँगा कोर्ट में कि वो मेरे हैं। अब चुबुकोव आगे कहता है, in court my good man, you can take it to court and what not, go right ahead, I know you, you have just been waiting for a chance to litigate and so on. You are a quibbler from the word go. Your whole family is nothing but a bunch of pettifoggers, all of them. Ahead यानी आगे बढ़ना, लिटिगेट कहते हैं केस करना, मुकदमाबाजी करना, चांस यानी मौका, क्विबलर कहते हैं धोखेबाज को, ठीक है, और पेटीफोगर्स कहते हैं झूठी दलील देने वाले को, यानी झूठा दावा करने वाले को। तब जैसे ही वो कोर्ट का नाम लेता है लोमोव, तो चुबुकोव कहता है कोर्ट में, ओ मेरे सज्जन इंसान, तुम इसे कोर्ट में ले जाना चाहते हो, ले जाओ, जो करना है करो, अभी के अभी कर लो, मैं तुम्हें अच्छे से जानता हूँ, तुम ना सिर्फ इस एक मौके के इंतजार में थे कि मुकदमाबाजी कर सको और कुछ नहीं, तुम एक बिल्कुल धोखेबाज हो और तुम्हारे ये शब्दों से ही पता चलता है, और तुम्हारी पूरी की पूरी फैमिली ही इसी तरह की है कि किसी को भी झूठे जालसाजी में या झूठी बातों में फंसाने वाली, झूठी दलील देते हो तुम लोग और सबके सब ऐसे ही हो। तब लोमोव जवाब देता है, I must ask you not to insult my family. The Lomovs have always been law abiding folk. None of them was ever hauled into the court for embezzlement the way your uncle was. Insult का अर्थ होता है बेइज्जती करना, लॉ अबाइडिंग कहते हैं कानून का पालन करने वाले, फोक यानी इंसान, हाउल्ड यानी कि जाना कोर्ट में, और एम्बेजलमेंट कहते हैं गबन करने के लिए, किसी का पूरा गायब कर देना, पचा लेना, हजम कर लेना, चोरी कर लेना। लोमोव अब यहाँ पे जवाब दे रहा है कि मुझे ना ये आपको कहना पड़ेगा कि मेरी फैमिली को इंसल्ट मत कीजिए, ठीक है। लोमोव्स जो हैं, जो लोमोव फैमिली है हमारी, वो हमेशा से ही ना कानून को फॉलो करने वाली रही है, ठीक है। उनमें से कोई भी ना कोर्ट नहीं गया है कभी भी उस चक्कर में, जो गबन करने के चक्कर में जिस तरह से तुम्हारे आपके जो चाचा थे वो खुद गए थे। तब चुबुकोव जवाब देता every last one of them was insane. तब नतालिया जवाब देती every last of them, every last one, यानी हर कोई, एवरी लास्ट वन यानी कि हर आखिरी इंसान जो था, इंसेन कहते हैं पागल को, कि चुबुकोव अब कह रहा है क्या कि तुम्हारे जितने भी थे ना पूर्वज वगैरह जो भी तुम्हारी फैमिली थी वो सब के सब पागल थे। और इसमें नतालिया भी जुड़ जाती है, कहती है कि बिल्कुल सबके सब थे, सबके सब पागल थे। अब चुबुकोव फिर कह रहा है कि तुम्हारा ग्रैंडफादर जो थे, your grandfather drank like a fish and the whole country knows that your youngest aunt Nastasia ran off with an architect and what not. Whole कहते हैं पूरा, यंगेस्ट सबसे छोटी, रैन ऑफ भाग जाना, आर्किटेक्ट कहते हैं जो घर को डिजाइन वगैरह का। अब चुबुकोव क्या कर रहा है, वो इसके फैमिली पे तंज कस रहा है कि तुम्हारे ग्रैंडफादर जो थे वो बहुत ही ज्यादा शराब पीते थे और पूरा देश जानता है, पूरा का पूरा इलाका जानता है यहाँ पर कि तुम्हारी जो सबसे छोटी चाची थी, नेस्टेसिया नाम था उसका, वो क्या की आर्किटेक्ट के साथ भाग गई और भी ना जाने क्या क्या हुआ तुम्हारी फैमिली में। फिर लोमोव कहता है and your mother was a hunchback clutching at his heart, there is a twitching in my side, my head is throbbing, oh God what a, तो बैक होता है पीठ, हंच यानी झुका हुआ, तो हंच बैक यानी कुबड़ी, ट्विचिंग उसमें दिक्कत महसूस होना, उसमें खिंचाव महसूस होना, क्लचिंग उसको पकड़ते हुए, थ्रॉबिंग बिल्कुल फटना। अब कह रहा है लोमोव कि तुम्हारी जो माँ थी ना वो कुबड़ी थी, और इसके बाद वो क्या करता है ना, अपना सीना जोर से पकड़ लेता है और फिर वो कहता है कि ओह मेरे बगल में बहुत ही अजीब सा महसूस हो रहा है, मेरा सर फट रहा है, ओ गॉड, हे भगवान मुझे पानी चाहिए। चुबुकोव कहता है and your father was a gambler and he hate he ate like a pig. फिर नतालिया कहती है and no one could beat your aunt at scandal mongering. अब गैम्बलर कहते हैं जुएबाज को, पिग यानी शुअर, और यहाँ पर स्कैंडल मॉन्गरिंग कहते हैं वो जो चुगली वगैरह होती है उसको कहते हैं। फिर चुबुकोव इस पे कहता है कि तुम मेरी माँ को कुबड़ी कह रही हो, तुम्हारा बाप जो था एक नंबर का जुएबाज था और सुअर की तरह खाता था, यानी बहुत सारा खाता था। फिर नतालिया कहती है कि और तुम ये जो है ना तुम्हारी चाची, वो चुगली करने में ना उसको कोई नहीं आ सकता, यानी सबसे अव्वल थी। मीन्स देख रहे हो आपकी किस लेवल पे पहुँच गया डिस्कशन, किस लेवल पर ये लोग एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। और यही इंसान आया था शादी का प्रस्ताव लेकर के और ये उलझ गया है, केस करेंगे, कोर्ट में देख लेंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। चुबुकोव कितना खुश हो रहा था कि मेरी बेटी की शादी हो जाए इससे, जो कि ये सोच रहा था पहले कि हो सकता है ये फेवर में कहीं लोमोव जो है वो पैसे ना मांगने के लिए आया हूँ। फिर जैसे ही उसको पता चलता है कि ये बेटी का हाथ मांगने आया है, वो खुश हो गया। और अभी वो क्या कर रहा है, इसकी फैमिली को कोस रहा है। इट मीन्स ये सब के सब जानबूझ करके कहीं ना कहीं सारा कुछ अपने लिए मुश्किल बना रहे हैं। नहीं मुसीबत, हाँ मुसीबत, नहीं कोई प्रॉब्लम होना तो हाँ प्रॉब्लम। अब लोमोव आगे कह रहा है my left legs paralysed and you are a schemer, oh my heart, and it's no secret to anyone that just before the election you there are stars bustling before my eyes.
Where is my hat? Paralysed यानी कि सुन्न हो जाना, काम न करना, विकलांग हो जाना, स्कीमर धोखेबाज, सीक्रेट कोई भी रहस्य ना होना, इलेक्शन चुनाव, बस्टिंग फटना। अब लोमोव कहता है कि ओह मेरा जो लगता है पैर में लकवा मार गया, मेरा पैर काम नहीं कर रहा है। और उसके बाद वो कहता है चुबुकोव को कि तुम एक नंबर के धोखेबाज हो। फिर वो अपना कलेजा पकड़ रहा है कि ओह मेरे कलेजे में दर्द हो रहा है। और फिर वो कहता है क्या ये भी सीक्रेट नहीं है कि तुमने इलेक्शन के पहले, और इतना बोलते ही बोलता है कि ओह मुझे तारे दिख रहे हैं मेरी आंखों के सामने, कहाँ है मेरी टोपी, कहाँ है? अब वो टोपी खोज रहा है अपनी। नतालिया फिर बोलती है वर्मिन लायर ब्रूट। चुबुकोव फिर कहता है you are a spiteful double dealing schemer so there. Vermin कहते हैं लुटेरे को, लायर यानी झूठा, ब्रूट जानवर पशु इन सबको कहते हैं। उसके बाद स्पाइटफुल यानी धोखेबाज टाइप का, डबल डीलिंग दोहरा चरित्र वाला इंसान, स्कीमर मक्कार धोखा देने वाला। तो यानी कि दोनों मिल करके कोस रहे हैं लोमोव को। लोमोव फिर कह रहा है my heart, where am I, where is the door, oh oh my hat, think I am dying, my foot's totally paralysed, drags himself to the door. Dying यानी कि मरना, टोटली पूरी तरह, पैरालाइज्ड कोई भी अंग काम न करना, ड्रैग यानी घसीटना। अब लोमोव क्या कहता है, ओह मेरा कलेजा बहुत ज्यादा दर्द हो रहा है, मैं हूं कहाँ, वेयर इज द डोर, दरवाजा किधर है, ओह, यानी ये पूरे सेंसेस इसके खत्म हो गए, ये पूरा होश में नहीं है अब, ये इतना ज्यादा ये इसको दिक्कत महसूस हो रही है। और मेरी टोपी कहाँ है, लग रहा है कि मैं मर जाऊंगा, मैं जिंदा नहीं बचूंगा, मेरा पैर पूरी तरह से पैरालाइज हो गया है। ये सब कुछ कहते हुए वो क्या करता है, अपने आप को वो घसीटते हुए वो दरवाजे की तरफ जाने लग जाता है। फिर चुबुकोव कहता है, उसके पीछे से आवाज देता है, and don't ever set your foot in my home again, go to court, sue us, just wait and see. Lomov staggers out. Calling यानी आवाज देना, आफ्टर हिम यानी उसके पीछे से, एवर कभी भी, सेट योर फुट इन यानी कि पैर मत रखना मेरे घर में, सू यानी कि मुकदमा करना उस पर, स्टैगर यानी घसीटते हुए लंगड़ाते हुए बाहर निकलना। अब चुबुकोव चिल्ला रहा है पीछे से कि और तुम जा रहे हो अभी से के बाद कभी भी ना मेरे घर में दोबारा पैर मत रखना, ठीक है, तुमको कोर्ट जाना है जाओ कोर्ट तुम, और जाओ मुकदमा करो हमारे ऊपर, और फिर देखो कि क्या होता है। और ये सब सुनते हुए लोमोव जो है वो लंगड़ाते हुए बाहर चला जाता है। लोमोव आया था शादी का प्रस्ताव लेकर के, अ Marriage Proposal, और यहां हो गया है कांड। क्या होगा आगे, क्या लग रहा है दोनों की शादी हो जाएगी? देखते हैं अगले लेक्चर में, ठीक है। सीन सिक्स तक हम लोग समझेंगे अगले लेक्चर में। चलिए यहां तक सब कुछ आई होप आपको समझ आ रहा होगा, और सीन सिक्स तक आप लाइन बाय लाइन रीडिंग करके ही नेक्स्ट लेक्चर को देखिएगा, और अगर पूरा चैप्टर पढ़ लें तो और भी अच्छी बात है। मिलता हूं मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए और पढ़ते सीखते रहिए। वीडियो में लास्ट तक साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।